यहां पधारें, यह सहर सिकूरता जा रहा है, अंग्रेजों के जमाने से बारा कोईले की खदाने आज तीन में आ गई हैं, और इस सहर सिकूर रहा है, हमारे समिक सिकूर रहे हैं, मैं आदर्निया निवदन करूँगा कि यहां पधारें, क्योंकि महिलाएं यहां पास खड़ी है इसलिए वो यहां से बात करना चाहती है दिख रही हूँ जय जोहर आप सब काफी समय से इंतजार कर रहे हैं न बहने काफी समय से बैठी है गर्मी भी है बहुत धन्यवाद श्री बुपेश बगेल जी श्री सचेन पाइलाट जी श्री चरन्दास महंत जी श्री मती जोचना महंत जी श्री दीपक बैठ जी श्री तामर भुध थ्ण्वाहू जी मंच पर विराजमान सभी नेटा गन, सभी पदादिकारी प्यारे कारिकर्ता गन मेरी प्यारी बेहने, प्यारे भाई, आप सबका इस सभा में बहुत-बहुत स्वागत, बहुत गर्मी है, काफी समय से आप इंतजार कर रहे हैं, मैं आपको बहुत-बहुत धन्यवाद देती हूँ कि मेरी बातों को सुनने के लिए आप इतनी दूर से आए हैं, एक बार मेरे साथ बोलिए भगवान जगनात जी की, सिद बाबा जी की, मामा महा माया की, 36 गण मैं तारी जी की, यहाँ, यह जो धर्ती है आपकी, उपर से मैं हेलिकॉप्टर से आई, तो मुझे अच्छी तरह से पूरा इलाका दिख रहा था, कई जगे मैंने देखा कि काफी सूखी जमीन दिख रही थी, लेकिन जहाँ जहाँ हर्याली है, इतनी सुंदर है, इतना सुंदर है, यह इलाका पहाड़ है, नदी भी है, बहुत सुंदर इलाका है, और मैं जानती हूँ, मेरी दादी इंदरा जी हमेशा कहती थी, कि जो आदिवासी भाई बहन हैं हमारे, उन्होंने हमेशा प्रकृती का आदर किया है, और यह जो जमीन है, यह जो जंगल है, यह जो नदियां है, जानवर हैं, इनसे आपका एक अलग जुडाव होता है, इन इनका आदर करते हैं अपनी संस्कृती में, और आपकी जो संस्कृती है, आपको सिखाती है, कि सब आपस में, जब फूले फलेंगे, तभी इंसान आगे बढ़ेगा, पूलेगा फलेगा, तो आप हमेशा चाहे प्राकृती की कुछ भी चीज हो, चाहे पेड हो, चाहे जैस उनका देखबाल करते हुए, सब को अच्छा रखते हुए ही, अपने समाज को आगे बढ़ाते हैं, तो ये बात मुझे बच्पन में ही इंद्रा जी ने सिखाई थी, जो जब जब वो आदिवासी क्षेत्र में जाती थी, और उनके आदिवासी भाई बहन उनको कुछ देत थे, हमेशा अच्छी तरह से अपने घर में सजा के रखती थी, आज भी अगर उनके घर जाएं, तो आपको उनके कमरे में वो चीजे दिखेंगी, जो खास तोर से यहां के जो च्छतीस गड़ के अदिवासी भाई बहन है, उनकी कला और जो उनकी जो हस कला थी, वो चीजे आज भी उनके यहां, अगर जहां म्यूजियम बना है, वहां पे आप जाएं तो आपको दिखेंगी, देखें यहां, यह जो आपकी धर्ती है, यहां मजदूर यूनियन के जन डाता पंडित राम कुमार जी दूबे भी रहते थे, यह उनकी जन भूमी है, शिक्षा क्षेत रता में प्रमुख भूमिका निभाने वाले, श्री रतनलाल मालविय जी, पंडित ज्वाला प्रशाद उपाधिय जी और बाबुलाल गुपता जी भी थे, यह आपके महापुर्स हैं, आपकी जमीन से उठें, लड़ें इस देश के लिए, कोई आजादी के लिए, कोई श आपके यहाँ इलाके के लिए, लेकिन पूरे देश के लिए भी, यह प्रकृतिक संसाधनों से भरपूर धरती है, आप महनती लोग हो, रास्ते में पाइलट जी बता रहे थे कि यहाँ शुरू में हर प्रदेश से अलग-अलग लोग यहाँ आए, बंगाल से आए, बिहार से आए, और यहाँ पे जो खदाने हैं, उनमें उनको रोजगार मिला, यहाँ पे बसे, तो कुछ आपके पूरवज अलग-अलग प्रदेशों के भी होंगे, और कुछ आप लोग इस प्रदेश के भी हैं, सब ने यहाँ इस इलाके के लिए, अपने प्रदेश, अपनी धर करती के लिए, पूरी तरह से महनत की, उसको आगे बढ़ाने के लिए, अपने आप को विक्सित करने के लिए, बचों के भविष्य बनाने के लिए, आपका जो 36 गड़िया समान है, सम्मान है, स्वाभिमान है, वो देश भर में उसका नाम बना है, और मेरे पहले बगेल जी की बोले, मैं आप से कहना चाहती हूँ, कि बगेल जी ने खुब कोशिश की, आपके प्रदेश को आगे बढ़ाने की, और मेरे ख्याल से, उनी कोशिशों की वज़े से, सबसे जादा आक्रमन उनी पे हुआ, उन्होंने जो 36 गड़िया स्वाभिमान की बात उठाई, ये प में, मैं कहीं जाती थी, लोग मुझे कहते थे कि वहाँ पे तो बहुत तरक्की हो रही है, और लोग बात करते कि किस तरह से आपके प्रदेश को आगे बढ़ाया जा रहा है, तो जब ये काम तेजी से आपके प्रदेश में होने लगा, तो जो बाकी जो राजनेतिक दल है, खास तोर से भाजपा को ये बात पसंद नहीं आई, क्योंकि उनकी राजनीति कुछ अलग है, मेरी बेहने आप बैठी है, मैं चाहती हूँ आप बहुत गहराई से समझिए, कि आज देश में किस तरह की राजनीति चल रही है, देश में कैसे नेताओं पर अक्रमन हो रहा है कैसे नेताओं को आगे बढ़ाया जा रहा है, ये आपको समझना बहुत जरूरी है, देखिए, यहां चिर्मिरी में सबसे पुराना जो कोईला का ख़दान है, यहीं है, है की नहीं, सो वर्ष पहले ये बनाया गया, यहां जो कोईले का क्षेत्र है, वो आगे, उसको आगे इंद्रा जी ने बढ़ाया, उन्होंने जो खदान है, उनका राश्चिकरन कराया, ताकि आप सब को रोजगार मिले, यहां पे खुशाली आए, और इसी के जरिये लाखों मजदूरों को रोजगार मिला, आज जो देश में राजनीती है, वो एक तरह से गरीबों के श्रमिकों के विरोधी, किसानों के विरोधी राजनीती चल रही है, आपको बातें तो बहुत बड़ी-बड़ी बताई जाती है, कास तोर से जब भाजप्पा के बड़े-बड़े नेता आपके सामने आते हैं, आपको बताते हैं कि देश में बहुत खुशाली है, अर्थ जवस्ता बहुत मजबूत हो रही है, हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, बहुत चीजें गिनाते हैं कि बड़े-बड़े इवेंट किये हैं, बड़े-बड़े विदेश के प्रधान मंत्री और राश्ट्रपती हमारे देश में आए हैं, लेकिन जब मैं आपसे कहती हूँ कि आपको गहराई से बाते समझनी हैं, तो मेरा मतलब यह है, कि यह जो नेता आपके सामने आते हैं, और यह सारी बाते कर रहे हैं, भाजप्पा के नेता, खास तोर से मोधी जी, तो आपको गहराई से पूछना पड़ेगा अपने आप से कि भाई आपकी बात क्यू नहीं क आपकी बड़ी-बड़ी समस्याएं हैं, लेकिन उनकी बात इन मंचों पे नहीं हो रही है, इन मंचों पे जो बात होती है, वो बड़े-बड़े इवेंट की बात होती है, कोई G20 बोलता है, कोई पाकिस्तान की बात करता है, कोई चीन की बात करता है, आपके जीवन में, जिन संग घर्षों से आप गुजर रहे हैं, उनकी बात नहीं होती, आज यहां आप ही के इलाके में हालात क्या है, कई खदाने बंध हो गए हैं, हुए हैं की नहीं, हुए हैं ना, और कईयों का निजी करन हो गया है, बगेल जी ने बोला, बड़े बड़े खरब पती अडानी जी को दिये गए हैं, कॉंग्रेस के जरीए यह बनवाए गए, यहां पे कोर्बा, कोल फील्ड थी, सुपर थर्मल पावर स्टेशन बनाए, लेकिन मोदी जी ने लगभग सब कुछ आस्ते आस्ते अपने बड़े बड़े खरब पती मित्रों को दे दिया है, यहां के खदान, देश के बंदरगा, देश के हवाई अड़े, सारी सडकें, बिजली, पावर, यह सारी चीजें, अब अपने बड़े बड़े खरब पती मित्रों को सौप दी है, यह सब चीजें, बहनों और भाईयों, यह सब संपत्ती किसकी है, यह संपत्ती मोदी जी की नहीं है, यह संपत्ती है, देश की संपत्ती आप अपने आखोस के सामने आपने देखा, जब देश की संपत्ती थी, तो रोजगार मिलते थे इन ख़दानों में, और सुरक्षा भी मिलती थी रोजगार की, आज सरकारी नहीं रहे, तो बड़े-बड़े सेट्स तै करेंगे कि आपका वेत तो जो आपको एक पहले रोजगार की सुरक्षा मिलती थी, वो नहीं रही, आज श्रमिकों को ठेके द्वारी द्वारा, उनका सोशन हो रहा है, आपको ठेके पे नौकरी मिलती है, कितने पैसे मिलते हैं, नहीं मिलते हैं, इस पे कोई रोक नहीं है, मजदूरी कम मिल जाती है मेहनत करते हैं आप घर जाते हैं ठके हुए गर्मी में गर्मी में धूल में खदानों के अंदर काम करते हैं लेकिन वो मेहनत करने के बावजूद आपकी कमाई पूरी नहीं होती कई लोगों की जमीने ख़दानों के लिए ली गई उन्हें मुआज़ा नहीं दिया गया पुनरवास नहीं किया गया रोजगार नहीं दिया गया उनको ऐसे ही छोड़ दिया कि आपकी जमीन हम ले रहे हैं किसी को दे रहे हैं लेकिन आपके लिए कुछ नहीं है आ पे आपका हक है, वो हक आपको सम्विधान ने दिया, उस हक को मजबूत इंद्रा गांडी जी की सरकार ने किया, और उसके बाद कॉंग्रिस की हर सरकार ने किया, जो आपकी ज़रूरते हैं उनके लिए काम किया, आज परिस्तिती ये है कि एक भी ट्रेन, शायद एकी ट्रेन रही है यहां, मैं उपर से देख रही थी, कि दूर दराज राका है, यहां लोग पहुंचते कैसे हैं, गाडी से पहुंचते हैं, मैं यहां आई, पूछा तो कहा कि एक ही ट्रेन है दिदी, हवाई अड़ा दूर है, चालिस मिनट तो मुझे लगे हेलिकॉप्टर से आने मे तो आप जब गाड़ी से जाते होंगे, या आप ट्रेन से जाते हैं, तो कितना समय लगता होगा, किसी ने आपको सुविधा दी नहीं, पूछा नहीं, तो जब मैंने आप से बात की, कि किस तरह की नेताओं को आगे बढ़ाया जा रहा है, भाजप्पा में पूरी तरह से, दो तरह के नेता हैं, एक जो सबसे बरश्ट नेता हैं, उन सब को एकठा करके उन्होंने अपनी पार्टी में डाल रखा है, जो दूसरी पार्टियों में बरश्ट थे, पहले उनके खिराफ आरोप लगाए, उन पे छापे मारे, उन पे दबाव डाला, उनको ले लिए और जब उनकी पार्टी में आ गए, तो साफ हो गए, पाक हो गए, तो उनके खिलाफ कोई आरोप नहीं, कोई केस नहीं, कोई कारवाही नहीं, सब चुप चाप से बंद किया गया, तो एक तरह का नेता है, जो एकदम भरश्ट है, और दूसरे तरह का नेता, जो सारी हवा क की बाते करता है, जो आपकी बात नहीं करता, नरिंदर मोदी जी से लेकर, जो छोटा सा छोटा उमीद्वार है, इनकी पार्टी में, जब आपके सामने भाशन देने आएंगे, तो आपके बारे में नहीं बात करेंगे, महंगाई के बारे में नहीं करेंगे, जो आप हर रो हम Congress Party में हमारा प्रयास होता है कि जिन नेताओं को हम आगे बढ़ाएं वो सबसे पहले जनता के लिए काम करके दिखाएं। जनता के प्रति उनका समर्पन क्या है? उनकी श्रद्धा क्या है? क्या वो नेता समझ रहा है? कि जनता ही सर वो परी है कि हमारा देश एक लोकतंत्र है और इस लोकतंत्र में सम्विधान ने जनता को सबसे बड़ी शक्ति दी है नेता को बदल डालने वाली शक्ति हम चाहते हैं कि हमारी पार्टी में जो भी नेता हो सबसे पहले इस बात को गंभीरता से समझें क्योंकि ज लेकिन रात एक करके आपके लिए काम करता है, वो मिसाल आपने अपने प्रदेश में देखा जब हमाई सरकार रही, मेरी आदिवासी भाई बहन हैं, हमने पूरा प्रयास किया, कि हम आपके लिए सब कुछ जितना भी कर सकते हैं, हम करेंगे, आपने देखा होगा, कि हमने गौठानों को भी मजबूत बनाने की कोशिश की, आपके अधिकारों को मजबूत बनाने की कोशिश की, आपको पटे दिलवाने की कोशिश की, ये सब भाजपा की सरकार नहीं करती, इन चीजों पर इन साब कामों पर रोक लगाती है, आज श्रमिकों का शोशन होता है जैसे मैंने कहा पता नहीं चलता कितना वेतन कौन देना चाहता है वो दे देता है हम अपनी पार्टी में ये प्रयास करना चाहते हैं कि आपके साथ न्याय हो बगेल जी ने न्याय की बात की हमने जो घोशना पत्र निकाला है इस चुनाव में उसका आधार यही है कि जो नेता है सब आपके प्रती समर्पित रहें और जो सरकारें रहें वो भी आपके प्रती समर्पित रहें और आपके लिए आपकी सेवा करें उस पत्र को हमने घोशना पत्र नहीं न्याए पत्र का नाम दिया न्याए पत्र का नाम इसलिए दिया क्योंकि सबसे ज़्यादा अन्याए नरिंदर मौदी जी के दस सालों की सरकार में आपके साथ हुआ है किसी बड़े खरबपती के साथ अन्याए नहीं हुआ बड़े बड़े अद्योगपतियों के साथ नहीं हुआ, बड़े बड़े नेताओं के साथ अन्याय नहीं हुआ, वो सब आगे बढ़ रहे हैं, वो सोचते हैं आपका वोट ले लेंगे धर्म के नाम पर, इधर उधर की बातों करके, और उनको काम नहीं करना पड़ेगा, आप कुछ व्यापारियों से मिल लीजिए, उनसे बातचीत कर लीजिए, उनसे पूछिए उनकी समस्याएं क्या है, तो एक घंटे बैठे व्यापारियों के साथ, और उसके बात जब मैं मिली मैंने पूछा कैसी रही आपकी मीटिंग, तो कहने लगे, मीटिंग तो बहुत आपकी मीटिंग पूछने के लिए जिजक रहे थे, और जब मैं जवाब दे रहा था कठन सवालों का, और जब मैं कह रहा था कि पूछो, मैं सवाल का जवाब देता हूं, मैं बताता हूं हम क्या करना चाहते हैं, तो वो थोड़े से घबराय हुए लगे, बाद में उन्हो उन्हें सबने कहा कि हमारे यह परंपरा नहीं है कि हम मुख्यमंत्री जी से सवाल कर सके, तो उस समय बगे जी और मेरी चर्चा हो रही थी, कि क्यों है ऐसा? और उन्होंने मुझे बताया, क्योंकि देखिये दीदी, जो चर्चा उत्तरप्रदेश में हो रही है, क्योंकि ब तो नेता समझ गया है, कि उसे काम करने की जरॉoss नहीं है उनाओ आएगा, धर्म बात उठाएगा, जाती की बात उठाएगा, वोट कोई के बारे में तो पूछेंगा ही नहीं, काम के बारे में जो पूछता है उसको दबाया जाता है तो मैंने जब इस बात के बारे में गंभीरता से सोचा तो मुझे लगा कि Baghel जी की ये बात पिलकुल सही है कि जो जवाब दे ही होती थी पहले इंद्रा जी को मैंने देखा, राजीव जी को देखा एक जमाने में राजीव जी के साथ जब गाव जाती थी कि डाट पड़ती थी उन्हें गाओवालों से, उन्ही के जो संसदी एक्षेत्र में, हमेथी में, डाट देते थे कि भई राजी भईया आपने हमाई सड़क नहीं बनाई, आओ चाय पियो बैठो हमाई साथ लेकिन वोट हम तभी देंगे जब सड़क बनेगी, जागरुकता बहुत थी, प्रधान मंत्री से सवाल उठा सकते थे कि हमारी सड़क क्यों नहीं बनाई, आज वो जागरुकता जो है कम हो गई है, आज आपके सामने नेता आते हैं, आपको उक्सा देते हैं, धर्म की बाते कर लेंगे, कह देंगे कि आपका धर्म संकट में है, या फिर संपराएं, सुरक्षित नहीं है, और उसी के आधार पर फिर आपका वोट ले लेंगे, तो फिर नेता को लगने लगा है कि मुझे काम करने की ज़रूरत ही नहीं है, चाहे आपको सड़क मिले, पाठशाला मिले, सही वेतन मिले, रोजगार मिले, उसको कोई पर्वा नहीं ह वो तो जानता है, वोट तो उसको मिलना ही है, उसको बस धर्म का नाम लेना है, तो यह जो सिलसिला है, यह आपकी जागरुकता से ही खतम होगा, और आपकी जागरुकता कब आएगी, जब आप समझेंगे, कि जो सम्विधान है हमारा, उसने आप ही क्यों सक्ति दी है, जिस अंदोलन में हम सब अजाद ये देश अजाद हुआ, उस अंदोलन में जो बड़े-बड़े नेता लड़े किस लिए लड़े, आपको मालूम होगा कि हमारे जो स्वतंत्रता सेनानी नेता थे बड़े-बड़े, पंडित नहरू हो, गांधी जी हो, अपनी सारी धन दौलत उन कि आपको अपने अधिकार मिले, उनके खून पसीने से हमारा देश बना, अजाद हुआ, अजादी का मतलब ये था, कि आप अपने पैरों पे खड़े हो, आप अपनी सुवेधाओं की मांग उठाएं, आपको कुछ अच्छा नहीं लग रहा है, आप अंदोलन करें, आप स पसन नहीं है, वापिस आओ, मेरे सवालों का जवाब दो, यही अधिकार सम्रिधान ने आपको दिया और इसके लिए लड़े, हमारे पूर्वज, आपके पूर्वज लड़े, बड़े-बड़े आदिवासी नेता लड़े, तो आज अगर आप जगरुक नहीं बनेंगे, तो फिर उस लड़ाई का फाइदा क्या था, इतने संघर्ष का फाइदा क्या था, इतने अंदोलन का फाइदा क्या था, कि सतर साल बाद, जनता आखे मूंद ले, कोई कुछ भी कह दे, आप मान लेंगे, अब आप देखिए, यहाँ पे, आपका अंदोलन स्थल था, हसदेव जंगल बचावा अंदोलन था, क्या हुआ उस अंदोलन स्थल को, क्या हुआ, आग लगाई गई, हमारे देश की परंपरा क्या है, हमारा देश अंदोलन से ही बना, और पूरी दुनिया में, सबसे महान अंदोलन था, क्यों क्योंकि उसमें हिंसा नहीं थी बाकी दुनिया में जब देश अजाद हुए लड़ाई से हुए जंक से हुए खून बहा हमारे देश में जब हमें आजादी मिली तो हिंसा से मिली इतना बड़ा अंदोलन था हमारे देश का पूरा अधार ही अंदोलन है और आज आपके अंदोलंस थल को जलाया जा रहा है आपके पेड़ काटे जा रहे हैं पंदरा हजार पेड़ काटे गई हैं पेड़ काटे गई हैं इसलिए हाथियों से जादा हमला भी हो रहा है आपके आपका पर्यावरन बर्बाद किया जा रहा है यहां पर जो बड़ा उद्योगपती आना चाहे, उसको चाहे जमीन चाहिए, उसको खदान चाहिए, जो चाहिए मिलता है, आपको नहीं मिल रहा है, हमने जो न्याय पत्र में आपके लिए जो कुछ चीजें लिखी हैं, आपको सुननी चाहिए, ध्यान से सुनिये, जाच से स्वास्त के लिए, जाच से लाज तक, आपकी पूरी सेहत की देखबल, कि जो सुविधाएं हैं, वो आपको मुफ्त में मिलेंगी, पचीस लाक रुपय तक, जो नियुंतम मजदूरी है, चार सो रुपय होगी, और जो शहरी क्षेत्र है, आपको मालूम होगा, मंद्रेगा में सौ दिन की नोकरी की रोजगार की गारंटी, कॉंग्रेस ने दी थी, मालूम है आपको, गाव में होता था मंद्रेगा अभी भी है, मोदी जी उसको बंद करना चाह रहे थे, फिर उनको लगा कि बंद करने से नुकसान होगा, तो उन्होंने उसको चलने दिया, लेकिन उसको धीमा कर दिया है, जितना पैसा उसमें मंद्रेगा में कॉंग्रेस की सरकारे डालती थी, उतना नहीं डालते ये, इसी तरह से, जै वन अधिकार के अधिनियम को हम लागू करना चाहते हैं, ये हमारी गैरंटी है, एक स्पेशल बजट और स्पेशल प्लान, मतलब खास बजट, कि खास पैसे अलग होंगे आपके लिए, कि आपके लिए उससे क्या-क्या काम हो सके, भूमी अधिगरहन का जो कानून है, उसम अधिकार आपके कमजोर हो रहे हैं, उन संशोधनों को हम हटाएंगे, राज्य में पेशा के अनुसार कानून बनेगा, और जहां जहां आदिवासी अबादी जादा है, उन पूरे क्षेत्रों को अनुसूशित शेत्र घोशित किया जाएगा, एक साल में जितने भी आपके FRA के क्लेम्स है, उनका निप्तान किया जाएगा, और जो आपके लगुवन के उपज हैं, उन पे आपको न्यूंतम समर्थन मूल्यम मिलेगा, MSP मिलेगी, देखिए मैंने आपसे कहा, बहुत बड़ी-बड़ी समस्या हैं आपकी, सबसे बड़ी समस्या तो बेरोजगारी ह आज देश में 35 सालों में सबसे जादा बेरोजगारी है, ये बात मोदी जी कभी नहीं बताएंगे आपको, भाजपा के नेता कभी नहीं बताएंगे, ये कभी नहीं बताएंगे कि आज इस देश में 70 करोड लोग बेरोजगार हैं, कि 30 लाख पद खाली पड़े हैं बहनों ये पद पड़े हैं, लोगों को दे सकते हैं, ये नौजवान जो खाली खड़े हैं, इनको ये पद मिल सकते हैं, पाथ सालों से मोदी जी ने दिये नहीं है, खाली रखे हैं, और बेरोजगारी बढ़ती चली जा रही है, जहां से रोजगार मिलता था, चाहे खेती हो, चाहे जो बड़े बड़े कारोबार हूं, चाहे खदान हो, वो सब लगभग- लगभग वहां से कमाई, इनोंने कम कर लिये जंता के लिए, अब अगर कमा रहा है तो बड़ा खरभपति कमा रहा है, खेती है तो cold storage खरभपति को दे दिया है, खदान है तो खदान पकड़ा दिया है दूसरी कोई इंड़स्री का सेक्टर है, वो भी उनको पकड़ा दिया है, तो जो आम आदमी है, जो जनता है, किसान है, करीब है, वो कमा नहीं पा रहा है, आज खेती में आप कितना भी काम कर लें, पूरी नहीं हो रही है आपकी कमाई, क्योंकि जो खेती का समान है, उस सब स समान खरीदें, खाद मिलें, आपको पेट्रोल डीजल इतना महंगा हो गया है तो हर जगे महंगाई है तो आप जब तक वो सब खरीदें और अपनी कमाई करें, कुछ बचता नहीं है, बच्चों की फीज भरनी पड़ती है, जो हार होता है, कुछ निपाई-पुताई करनी है घर में, कोई बिमार पढ़ता है, इलाज करना है, बहुत मुश्किल हो गया है, बहुत संकट हो गया है, महंगाई तो आप पूछिये ही मत, आप जानती है, डाल, सबजी, मिती का तेल, सस्ता क्या रहा, कुछ नहीं रहा, जो छोटी-मोटी आपकी बचत होती थी, जो आप कि चलो त्योहार आएगा, कुछ खरीद लोंगी, वो भी नहीं छोडी, हर स्तर पर आपके लिए मुश्किले खड़ी कर दी है, आप यहां बैठी है, मेरी बहने, संसकार आप ही परिवार को देती है, बच्चों को आप बढ़ा करती है, जब तक सब सो नहीं जाते घर पे, तब तक आप सोती नहीं है, मैं जानती हूँ, यह सिर्फ आपकी बात नहीं है, हम दूसरे परिवारों में भी, बड़े परिवारों में भी, जिनके पास शायद कम है, जिनके पास जादा हो, सब परिवारों में, कोई फरक नहीं है, महिलाओं में, महिला सबसे जादा काम कर तो घर पे जाके देखेगी कि बच्चों ने खाना खाया की नहीं, अब मैं यहां हूँ भाशन दे रही हूँ, घर जाओंगी, पहले बच्चों को पूछूंगी, कि क्या खाया, पढ़ाई की, बच्चा बेटा काम कर रहा है, काम कैसा था तुम्हारा, जब तक सब सो तब तक नहीं सोएंगे, हर महिला का यही जीवन होता है, संघर्ष का जीवन होता है, अत्याचार भी सबसे जादा महिलाओं के साथ भी होता है, और हम संघर्ष करती हैं, हमेशा हम प्रयास करते हैं, कि पहले सब खुश रहें, उसके बाद फिर हम अपनी खुशी देखते ह सच बात है कि नहीं, है ना, जहां परिवार को जरूरत होती है, जहां परिवार को जरूरत होती है, हम हमेशा परिवार के संघर्ष में शामिल होते हैं, खड़े होते हैं परिवार के लिए, और बच्चों की परवरिष की बात जब मैं करती हूं, तो यह सिर्फ आप अपने बच्चों की परवरिष नहीं कर रहे हैं, यह आप देश की नई पीडी बना रहे हैं, देश की नई पीडी की परवरिष कर रहे हैं, तो आपका देश के निर्मान में बहुत योगदान है, लेकिन आपको पूछने वाला कौन है, सारे नेता मंच पे आके कहते हैं, महिला सुर के लिए नहीं लागू होगा? महिलाओं पर अत्याचार होता हात्रस में एक नौजवान महिला के साथ अत्याचार हुआ उसको जलाके मार दिया मोधी जी और उनकी सरकार ने क्या किया? पलक नहीं जबकाई? उन नाओं में यही हुआ, मैं गही थी उस महिला के घर, मैं आपको बता नहीं सकती बहने, क्या सुना मैने उस घर में, उसकी भावी थी, क्या क्या बताया, कुछ नहीं छोड़ा, क्योंकि वो भावी बाजपा से जुड़ा हुआ था, जिसने अत्याचार किया, कुछ नहीं छोड़ा उस घर में, उसके पिताजी को पीटा, उसके भाईयों को पीटा, उसकी भावी को धंकाया, नौ साल की भावी की बेटी को धंकाया कि तुम पाटशाला मताओ, तुमको भी दिखाएंगे, उस महिला को जला दिया, उसके पिताजी के खेत भी जला डाले, कोई ऐसा अत्याचार नहीं बचा रहे हैं, ओलिम्पिक की मेडल लाई, संघर्ष करके हमारी बहने, बच्ची हैं, 20-22 साल की, रोज सुभे कुष्टी लड़ने के लिए गाहों से जाती हैं, ट्रेनिंग के लिए 6-6 बजे उठके, इतना संघर्ष किया, ओलिम्पिक के मेडल लाए, जब मेडल लाए, मोदी जी ने चाय पिलाई, घर बुलाया, फोटो खिचाई अपने साथ, सारे अकबारों ने लिखा कि मोदी जी की सरकार है, देखो इसलिए महिलाए मेडल जीत रही है, जब वही महिला, सड़क पे उतरी, उस ही महिला ने कहा, कि मेरे साथ आपके, एक नेता ने भाजपा के नेता न तो तीन किलो मीटर दूर बैठी थी वह महिला, मैं उससे मिलने गई, मैंने कहा, क्या बेटा क्या हुआ, कहती है मुझे सिर्फ नयाय चाहिए दीदी, मैं इतना लड़ी हूँ देश के लिए, मैंने देश का गौरव, देश का सम्मान बढ़ाया है, और आज मेरी सुनवाई नहीं है, मैंने सोचा था, उसने मुझे ये बात बोली, कि मैंने सोचा था कि मैं गोल्ड मेडल लाई, कि मैं अगर सड़क पे आऊंगी अपनी बेहनों की मदद के लिए, तो मोदी जी मेरी बात सुनेंगे, क्योंकि जब मैं मैडल लाई थी, तो मुझे घर बुलाया था, उसने मुझे बोला, वो इतनी मायूस थी दुखी थी, कि उस समय जब वो संकट में है, देश के लिए उसने इतना किया, लेकिन देश उसकी बात नहीं सुन रहा है, सरकार उसकी बात नहीं सुन रहा है, प्रधान मंत्री के पास पाँच मिनट का समय नहीं है, कि वो उसके प वो अत्याचार किया, क्यों? क्योंकि राजनी तिक तौर पर उसकी, उनकी मदद हो रही थी उससे तो आप सोचिए ये परिस्थितिया है बहने, आप सब कुछ समाल रही हो लेकिन आपके लिए ना सुनवाई है सरकार में और कोई स्कीम है, जब आपको कुछ देने की बात करते हैं तो क्या बात करते हैं? लो पाँच किलो राशन है की नहीं? कहीं पे कल में असंप में थी वहां कहरें कि लो बारासो रुपए दे दे देंगे तुमको उनसे पूछिये ना बारासो रुपए से आज क्या खरीद पाएंगे एक सिलिंडर नहीं मिलेगा पाँच किलो राशन ठीक है अच्छा है ले लो लेकिन इस से क्या आपका नौजवान बच्चा अपना भविष्य बना पाएगा? मेरे भाई खड़े हो अगर मैं तुम्हें वह और से बोलू यलो रोजगार और यलो पाँच km बुरा राशन राशन इस पाएगा कौछ साल् होगे, क्यों? क्योंकि रोजगार तुम्हे आथ में निर्भर बनाएगा रोजबार तुम्हें शक्ती देगा रोजगार तुम्हें अपने पैरों पे खड़े होने का सम्मान देगा और पाँच किलो राशन क्या देगा बताओ क्या देगा जब वो पाँच किलो राशन खतम होगा फिर से तुमको किस के पास जाना पड़ेगा फिर से मांगना पड़ेगा सरकार से फिर से सरकार तुम्हें निर्भर बनाएगी, उस पांच किलो राशन पर निर्भर बनाने का प्लान है उनका, और इसी पर, इसी के बल पर, एक धर्व के नाम पर, दूसरा पांच किलो राशन के बल पर, ये बार बार आपसे वोट मांग रहे हैं, जाग रुक बन जाओ, जोजगार दें तुम्हें, ये तीस लाग पद जो खाली पड़े हैं, इनको भर के दिखाएं, मोदी जी सामने आते हैं, पूछो इन से, मोदी जी, आप सतर साल की रट लगाये रखे हैं, कि सतर साल में कॉंग्रेस ने कुछ नहीं किया, पूछो इन से, बताओ इनको, कॉं that Congress ने आपको दिलवाया, Congress ने आपको सम्मान दिया, Congress ने आपके समाज को आगे बढ़ गएढाया, इन्हों ने अपने अपने पती मित्र को दे दिया, इन्हों ने आपसे रोजगार चोना, आपसे जमी चीनी, आपसे, जो आप खा रहे हैं, आपके पेट में जो खाना जा वो छीना है, जागरुक बन जाओ, क्योंकि जब जागरुक नहीं होगे तो सिर्फ आपका भविष्य नहीं, पूरे देश का भविष्य संकट में आएगा आज आप अपने बच्चों के बारे में सोचो, आगे क्या करेंगे अगर रोजगार बनाने के माध्यम और साधन ही सारे बंद कर दिये इनोंने हमारे नियाए पत्र में लिखा है, कि महिलाओं के लिए बारा सो रुपे नहीं साड़े आठ हजार रुपे हर महीने हम दिलवाएंगे जो परिवार की सबसे बड़ी महिला है उसके खाते में जाएगा एक लाख रुपे साला ना बनता है यह मैंने आप से कहा 25 लाख तक आपका इलाज फ्री होगा और सरकारी नौकरियों में मेरी बेहनों को 50 प्रतिशत आरक्षन इसलिए मिलेगा ताकि मेरी बेहने अपने पहरों पर खड़ी हो पाएं आशा, आंगणवारी, मिड्डे मील, मितानीन जो बेहने हैं आप सब के वेतन में केंदर सरकार से योगदान होता है उसको हम दो गुना करेंगे ताकि आपके वेतन बढ़ें तो सिर्फ यह आगर है आप से कि आप जो देश की परिस्थितिया है वो समझ जाएं देश की परिस्थितिया आज यह है कि आज आज आपके जो मुख्यमंत्री थे भगेल जी इन पे इतना हमला क्यों हुआ मैंने आप से बताया क्योंकि आपके स्वाभिमान की बात की इनको अच्छा नहीं लगा कि कहीं पे एक प्रदेश में एक मुख्यमंत्री ऐसे हैं जो खड़े हो जाते हैं अपने प्रदेश के लिए जो लड़ लेते हैं अपनी जनता के लिए तो इनको दबाने की कोशिश की गई इसी तरह से ज जो जो इनके खिलाफ लड़ रहा है उनके खिलाफ केस ब्रश्टाचार के आरोब इस देश के इतिहास में पहली बार ऐसा होगा कि दो-दो मुख्यमंत्री चुनाओ के समय जेल में डाल दिये गए उनमें से एक अधिवासी मुख्यमंत्री है है मन्सोरेन जी और देखिये क क्या है आपका समाज उनको जेल में डाला उनकी भीवी खड़ियो गई विशान से भाशन देती हैं शान से प्रचार कर रही है कह रही है मेरे पती अगर जेल में हैं कोई बात नहीं मैं लड़ूंगी उनकी लड़ाइग यह आदिवासी समाज की शान और कितने सुन्दर भा आफसे लुपक्स पर हमला हो रहा है एक तरफ विपक्ष को कह आ रहा है और भ॥ ऑृ जा रहा है भ॥ जा रहा है भ॥ है भ॥ है मोदी जी तो शायद एक लोटे नेता होंगे जो धेश में मंच पह खढ़यो के कहते है कि मैं ही एक इमानदार हूँ जो सारी दुनिया से लड़ रहा है, बहुत इमानदार है, बहुत इमानदार है, इसलिए चुनाओ के समय, इमानदारी से आपके काम की बात नहीं कर सकते, इमानदारी से आपको यह नहीं बता सकते, कितनी नोकरियां दी, कितने रोजगार दिये, कितनी प एमांदारी से यह नहीं कह सकते कि जो अदिकारी हैं, जो सेना में भर्ती हैं उनके भविश्य के साथ क्या किया ? पंशन खतम कर दिya और जो सेना में भरती हैं उनको चार каких पार साल की अगनिवीर प्रोग्राम दे दिया ताकि चार साल बाद घर आएं और फिर से बेरोज़गार हो जाएं इमानदारी से ये बात नहीं कह सकते आपके सामने सच्चाई आप से कभी नहीं कह सकते ये कहते हैं कि सबसे इमानदार है लेकिन सबसे बड़ी भरष्टाचार की स्कीम नरिंदर मोदी जी इस देश में लाए सुन लीजे क्या थी वह स्कीम कि जो भी चंदा देगा राजनी तिक्दल को जो भी चंदा देगा उसका नाम गुप्त रहेगा इसका मतलब है जनता को नहीं पता चलना चाहिए कि अडानी ने कितने हजार क्रोड दिये हैं और न्यायाधीशों ने ये कहा कि ये पारदर्शी होना चाहिए तब अचानक मोदी जी, अमित्षा जी सब इंटर्व्यू देने लग गए कि भाई हमने बड़ी पारदर्शी स्कीम बनाई तेख लो पहली बार पूरे देश में लिस्ट निकलाई है अरे आपने थोड़ी निकाली लिस्ट ये तो कॉर्ट के ओरडर पे आपसे निकलवाई गई है लिस्ट आपने तो इसको गुप्त रखा था और सुनिये क्या गुप्त रखा था गुप्त ये रखा था कि हजारो क्रोड रुपए इनोंने अपने बड़े बड़े खरबपती दोस्तों से लिये तो हैं लेकिन ऐसे ऐसी कंपनियों से लिया हैं जिन पर पहले इनोंने चापा मारा चापा मारा चंदा लिया चापे बंद केस डाले चंदा लिया केस बंद य याद है आपको उस पुल को बनाने वालों से चंदा लिया वैक्सीन लगी थी आपको कोविड के समय लगी तीका लगा था लगा था सबको लगा वो याद है आपको यू टीके की सर्टिफिकेट मिलती थी किसका चहरा था उस पे और जोर से बोलो था ना मोदी जी का चहरा आज ज़रा देखो सर्टिफिकेट बनवाने की कोशिश करो चहरा नहीं होगा अब फोटो नहीं छप रही है मोदी जी क्यों क्योंकि उस टीके को बनाने वाली कंपनी से इनोंने चंदा लिया और आज आज बाहर क्या आया है बड़ी मेडिकल रिपोर्ट बाहर आई है कि काफी लोग उस टीके को जब उस टीका लगा तो उसमें से एक दो प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो गिर के मर गए किसी को पता नहीं चला कि क्यों गिर के मर रहे हैं कोई मंच पे खड़ा भाशन दे रहा है बगवान ना करें कोई मंच पे खड़ा भाशन दे रहा है या फिर कोई खेती में काम कर रहा है कई ऐसे लोग शहरों में जिम में जिम कर रहे थे नौजवान अच्छी सेयाद के 30-40 साल की उमर गिर के मर गए पहले समझ में नहीं आ रहा था कि क्या है आज उस company ने कह दिया कि हाँ ऐसा है कि कुछ एक दो प्रतिशत लोगों को ऐसा हो सकता है तो आप सोचिए इन सबसे चंदा लिया बाकाइदा चंदा गुप्त लेने की scheme बना दी और अपने आपको इमांदार कहते हैं ब्रशनेताओं को अपनी पार्टी में लेते हैं दो देते हैं जैसे जिन वाले साबुन से दुलाई होती है ना चमका देते हैं उनको, काले धंदे सारे साफ हो जाते हैं, सफेध हो जाते हैं, कोई गंगामिया तो है नहीं BJP, कि उसमें दुप जुप रहो और आप के पाप धुल जाएंगे, है ना, वाशिंग पाउड़ को साफ हो जाते हैं, अना मोदी वाशिंग पाउडर है, भगेली तो आपको कैसे समझ में आता बात आएगी, मैं मोदी जी का भाशन देख रही थी और मैं देख रही थी कि जो मैं उनके बारे में कहती हो वही हमारी बारे में वह कह रहे हैं है कि नहीं, आप चलाइए, वह कहेंगे हम भरष्ट हैं, हम कहें वह भरष्ट है वो कहेंगे कि इन्होंने कुछ नहीं किया, हम विकास कर रहे हैं, हम कह रहे हैं, हमने विकास किया है, वो कुछ नहीं कर रहे हैं, वो हमें कुछ कहते हैं, हम कुछ कहते हैं, अब आप जनता हो, कैसे समझोगे, कि ये मोदी जी सच कह रहे हैं, या कॉंग्रेस के नेता सच कह र बेने, घर में शादी होने वाली होती है न, लड़का देखने जाती हो, क्या देखती हो सबसे पहले, मैं बताओं अगर मेरी लड़की की शादी हो रही होती तो मैं सबसे पहले क्या देखती है, लड़के की नियत क्या है, है न, ठीक है, काम करता है, महनती है, ये सब ठीक है, लेकिन नियत क्या है नियत सही नहीं है तो शादी नहीं होगी सही बात तो नेताओं में नियत क्यों नहीं ढूंडते समझदार हो इतने जो नेता बार बार आपके सामने आके कुछ इधर उधर की बाते करके चले जाता है चुनाओ के बाद मूँ नहीं दिखाता, चुनाओ के बाद ना आपकी टूटी से पानी आ रहा है, ना आपकी शड़क बन रही है, ना आपका बत्चा पाठ्षाला जा पारा है, ना नौजवानों को रोजगार मिल रहा है, तो उसकी नियत पे सवाल क्यों नहीं उठाते हैं, नियत पे सवाल उठाओ, और अपना जो जीवन है न, उसके अनुभव पर उत्रो, किसी की बातों में मत पढ़ो, मैं यहां से चली जाओंगी, आपको लगेगा ठीक है अच्छी बात बोली इसने, कई और कोई और आ जाएगा, फिर आपको उसकी बात अच्छी लग जाएगी तो अब बीच में आप अटके हुए हो, तो क्या करना है, अपने जीवन के अनुभव को देखो, पिछले दस सालों में, आपके जीवन में तरक्की आई है कि नहीं आई है, आपके बच्चों को रोजगार मिला है कि नहीं मिला है, जो गाउं में पाटशाला है, वो पहले से अच्छा हुआ कि नहीं, मैं जानती हो आपके यहाँ, बचेल जी ने बताया मुझे कौन सा पाटशाला, आत्मानंद, आत्मानंद पाटशाले में आपको मुफ्त मिल रही थी शिक्षा, भाजप्पा की सरकार आई, अब फीज भरनी पड़ रही है, तो यह किसका है, आपका अनुभव है, कोई बिमार पड़ता है, स्वास्त की सुविधाय नहीं है, पैसा नहीं है, इलाज के लिए किसका अनुभव है, आपका अनुभव है, राजस्थान में कॉंग्रेस की सरकार थी 25 लाग ता कि इलाज फ्री मिल रहा था, यह जनता का अनुभव है, तो आपका जो अनुभव है ना, सबसे जरूरी, सबसे महत्वपूर्ण चीज यही है, सम्विधान जो है, इस देश का, इसने यही आपको शक्ति दी है, कि जब आपका अनुभव सही होता है, आप जागरुक रहते हैं, तो आप वोट डालते हैं, अपने नेता को चुनने के लिए, आज यही नेता, मोदी जी क्या कह रहे हैं, सम्विधान को बदल जा लेंगे, खुद तो नहीं कह रहे हैं, खुद इसको नकारते हैं, लेकिन जो इनके नेता जाके चुनाव लड़ रहे हैं उत्तर प्रदेश में, जो चुनाव में उमीदवार बने हैं, जो इनके मंत्री हैं, यह कह रहे हैं, 400 हमें सीट दे दो इस बार, देख ले ना, हम इस बार सम्विधान को बदलेंगे, अब जब ये बात, कुछ समुधायों में फैली, जैसे आपका जो समुधाय है, आदिवासी समुधाय है, इसको बहुर शक्ति आपको बहुर शक्ति दिये सम्विधान में, अब जब ये बात फैलने लगी, तो इनको लगा मोदी जी को अब हम संकट में आ जाएंगे, क्योंकि जनता को ये बात पसंद नहीं आ रही है, जनता को ये अच्छी नहीं लग रही है बात, कि हम कह रहे हैं हम सम्विधान बदल के जनता के अधिकारों को कमजोर करेंगे, तो अब मोदी जी मंच पे खड़े होके कहते कि ऐसी कोई बात नहीं है, लेकिन बात शुरू तो इन्होंने करवाई है, छोटी-छोटी जगों में इनके छोटे-छोटे नेता ये बात कर रहे हैं, तो देखिए ये इनका सिलसिला होता है, बहुत बार इन्होंने ऐसा किया है, पहले ये नकारते हैं कि हम ऐसा नहीं करेंगे, जैसे ही शत्ता में आते हैं वही चीज करते हैं जिसको नकार रहे थे, और ये हर स्तर पर आपके अधिकारों को कमजोर करने का काम कर रहे हैं दस सालों से, ये सारी बाते जो है न जो देश की संपती दे रहे हैं, बड़े बड़े खरबपतियों को यह सब आपको कमजोर करने का काम है तो एकदम जागरुकता से और गंभीरता से इनकी बाते और इनकी नेताओं की बाते सुन लो और इनको समझो कि इसके पीछे नियत सही नहीं है, और नियत सही नहीं है तो किसी को कभी सत्ता नहीं देनी चाहिए, सत्ता हमेशा उसी को देनी चाहिए, जिसकी नियत सही हो, यह कोई नहीं बात नहीं है जो मैं समझा रही हूं आपको, यह बहुत पुराना विवेक है हमारे देश का, जब राजाओं महराजाओं का समय था, तब की बात है, राजा कौन सा जाना जाता है, आज भी अगर हम याद करते हैं किसी राजा को, कि ठीक है यह अच्छा था, तो इसलिए ही तो जानते हैं कि उसने प्रजा के लिए काम किया, उसने सबसे पहले आपकी जरूरतों को रखा, तब ही वह अच्छा माना जाता था, अब लोगतंत्र है, लोगतंत्र में वही सरकार अच्छी, जो समझे की जनता सर्वो परी है, और वैसी सरकार हम आपको देना चाहते हैं, इंद्रा गांदी जी ने दी, उनके बाद तमाम नेताओं ने दी, मुझे याद है मेरे पिता जी काम करते थे साड़े-चार बजे तक सुबह, और कभी-कभी मैं देखती थी कि घर आये हैं नहा के, कुछ खाके, फिर से निकल गयें छे बजे, क्यूं, अपना क्यूं दिया इस देश के लिए, इन सब नेताओं ने, सिर्फ मेरे परिवार ने नहीं, जिस नेता के नियात अच्छी थी, क्यूं, इस देश को मजबूत बनाने के लिए, जिस तरह से आप खेती करते हैं, आप किसानी करते हैं, अपने परिवार को मजबूत बनाने के बच्चों की तो नई पीडी की परवरिश कर रही हो, देश के भविष्य के निर्माता हो, जो मजदूरी करता है, देश के लिए भी इमारत बना रहा है, सबका देश में योगदान है, सबका देश है, सबकी धर्ती है, सबका पसीना है इसमें, सबका खून है इसमें, इसलिए चुनाव के समय एकदम गंभीरता से अपने वोट को समझो जो आपके लिए काम करेगा, जिसने काम करके दिखाया है, जो आपके जीवन के अनुभव में दिख रहा है काम, टीवी पे नहीं, जो तरक्षी आपके जीवन में दिख रही है, उसके आधार पर अपना वोट डालो, यहां हमने कौर्बा के लिए भी कुछ चीजे सोची हैं, हमने सोचा है कि सर्वे कराकर नए कोईला जो है, उसके लिए एक आधारित उद्योग खुलवाएंगे, आपने जो कास्ट माइनिंग से, जो आपकी जमीने बरबाद हुई हैं, उनको सम्तल कराए जाएगा, ताकि वहां आपकी आबादी बस पाए, यहां चिर्मिरी में ट्रेंद सेवा हम शुरू करना चाहते हैं, ठीक डंक की, कि अगली बार मैं यहां आऊँ, तो आपके पास में किसी दूसरे माधियम से भी पहुँच पाऊँ, और यह जो सब दूर दराज इलाके हैं, आपके सारे जुड़ जाएं, किसी को मिलने जाना हो, रिष्तेदारों को कहीं और रह रह रहे हैं, आप जा पाएं सुविधा से, बाजार मूल्य से चार गुना अधिक मुहावजा हम आपको देना चाहते हैं, जब आपकी जवीने लिए जाते हैं, कॉंग्रेस की जो गयारेंटीज हैं, जो हम इस चुनाओं में आपको देना चाहते हैं, उनको आप ठीक धंग से समझिए, जो तीस लाग पद मोदी जी ने खाली रखे हैं, उनको हम भरना चाहते हैं, नौजवानों को रोजगार देना चाहते हैं, जो सना तक पास होता है उसको एक लाग की हम apprenticeship दिलवाना चाहते हैं मतलब आपने पढ़ाई की माबापने मेनद से पढ़ाया रोजगार नहीं मिल रहा है हम चाहते हैं कि हर नौजवान को एक ऐसी apprenticeship मिले जैसे जो अमीर लोगों के बच्चों को मिलती है कि जब पक्के रोजगार से पहले एक नौकरी मिल जाती है उसमें थोड़ा सीख भी लेता है और कमा भी लेता है तो उसको apprenticeship कहते हैं हम चाहते हैं कि यह आपके लिए भी यह सुवधा हो और ऐसे ही नौजवान एक लाक रुपए साला ना कमा पाएं MSP जो है जो किसानों को मिलनी चाहिए मैंने पहले आप से कहा कि जो आपके जो मूल खेती है उसके लिए भी हम यह सुवधा कराएंगे लेकिन हम कानून बनाएंगे कि आपको न्यूंतम समर्थन मूल्य मिलना ही है यह आपका अधिकार बन जाएगा किसानों का खेती के सारे समानों पे जिस पे आप GST दे रहे हो इन सब समानों को हम GST से मुक्त करेंगे आपके फसल का नुकसान होता है तीस दिनों में भुक्तान आपको हम देना चाहते हैं और माफ करिये शाहिए मैंने पहले कहा लेकिन चार जो चार गुना भुक्तान है वो हम कोशिश करते हैं कि आपको वो मिले भूमी हीनों को जमीन दी जाएगी और न्यूंतम मजदूरी यहां पे 400 पूरे देश में 400 रुपे की होगी इसका मतलब है कि कोई ठेकेदारी पे भी आपको अगर नौकरी दे तो कम से कम उसे 400 रुपे की दिहाड़ी आपको देनी ही पड़ेगी तो यह सब हमारी आपके लिए गैरंटी है अब आपने खुद अपने अनुभव से देखा कि जब हमारी कॉंग्रेस की सरकार थी तो जितनी हमने गैरंटी आपको दी थी चाहे किसानों के कर्ज माफ करने की चाहे हमने आपको 35 किलो राशन दिया यह सब हमने आपको करके दिखाया तो आप जो चुनाव आ रहा है उसमें अगर आप कॉंग्रेस पार्टी को जिताएंगे अपने ही विवेक से अपनी ही समझदारी से आप हमारी उमिदिवार के पक्ष में वोट डालेंगे तो आप अपनी ही तरक्की कराएंगे और अपना ही भविष्य उजवल करेंगे तो मैं आप से आगरे करती हूँ कि यह सारी गैरेंटी अगर आप अपने जीवन में उतरते हुए देखना चाहते हैं अगर आप अपने जीवन के अनुभव को बेहतर बनाना चाहते हैं, अपने बच्चों के भविष्य को उजवल बनाना चाहते हैं, तो आप Congress को vote दीजिए, मुझे यकीन है कि जब आप सारे नेताओं के भाशन सुनेंगे, और ध्यान से बारीकी से उनकी बातों को समझेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा कि किसकी नियद ठीक है और किसकी नियद गलत है, आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत ध्यान से मेरी बाते सुनी, हो सकता है कुछ बाते छूट भी होगी, छूटी भी होगी, उसके लेक्षमा चाहती हूँ, जाहिन! आप सबने एक भारत की बेटी की आवाज सुनिये, आप सबने अपनी बेटी की आवाज सुनिये, आप सबने अपनी बहन की आवाज सुनिये, आप सबने एक मां की आवाज सुनिये, और इस आवाज को सुनाने के लिए, मैं आधरनिया दीदी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ पहली बार आपके परिवार से कोई यहां आया इस गरीब गाउं में सिकुरते हुए सहर में स्रमिकों के बीश उसके लिए आपका बहुत बहुत आभार नजीर भाई से चाहूंगा कि वाएं और हम सब का इन साथियों का भार बख्या रहे नजीर भाई आप लोगों को कितना हर्स हो रहा होगा कि आज चिर्मिरी के इस पावंधरा में आप लोगों के बीच के हम लोग को देश की मतलब तीसरी पीड़ी की हमारी प्रियंका गांधी जी को देख करके हमारे जिनता इतना उस्साहित है और इस बीच में आय हुए हमारे अधर निम